हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप हेल्दी और फिट होंगे। दोस्तों, मधुमेह, शुगर या डायबिटीज सबसे आम और तेजी से फैलती हुई बीमारी है। दुनिया के लगभग 11 परसेंट आबादी डायबिटीज से जूझ रही है। बेशक डायबिटीज का कोई परमानेंट इलाज नहीं है, साथ ही इसे कंट्रोल करना भी मुश्किल है, लेकिन इम्पॉसिबल नहीं। वैसे तो डायबिटीज कंट्रोल करने के लिए कई तरह की दवाएं हैं, लेकिन इसे आप आयुर्वेदिक तरीके से भी कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों, आयुर्वेद एक पुराना और असरदार ट्रीटमेंट है, जिसमें डायबिटीज को कंट्रोल करने के कई सस्ते और असरदार उपाय बताए गए हैं। वहीं सबसे बड़ी बात है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। तो चलिए आपको उन उपायों के बारे में बताते हैं। दोस्तों, डायबिटीज में आंवला बेहद फायदेमंद होता है। दरअसल आंवला एक शक्तिशाली आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है। इसमें भरपूर विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। साथ ही इसमें क्रोमियम भी पाया जाता है। दोस्तों, क्रोमियम ब्लड शुगर को कंट्रोल रखते हुए आपके शरीर में इंसुलिन में सुधार करता है। आंवले में मौजूद बाकी तत्व जैसे कैल्शियम, फास्फोरस और आयरन शरीर को इंसुलिन एब्जॉर्ब करने और ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल करने में मदद करते हैं। आप आंवले को सुखाकर उसका चूर्ण बना सकते हैं और रोज सुबह गर्म पानी के साथ ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, दालचीनी भी बेहद फायदेमंद है। ये एक नेचुरल बायो एक्टिव मसाला है और ब्लड शुगर लेवल को सही रखने में मदद कर सकता है। इसके लिए आप एक गिलास पानी में आधा चम्मच पिसी हुई दालचीनी डालें, अच्छी तरह मिलाएं और इसे धीरे धीरे घूट घूट करके पिए। इसे आप दिन में एक से दो बार ले सकते हैं। दोस्तों, मेथी के बीज तो ज़्यादातर हर रसोई में आसानी से मिल जाते हैं। रात को दो चम्मच मेथी दानों को पानी में भिगोकर सुबह बीज के साथ पीने में ब्लड शुगर को कम करने में मदद मिलती है। इसके अलावा आप इसे पीसकर चूरन भी बना सकते हैं और सुबह खाली पेट गर्म पानी के साथ ले सकते हैं, आपको काफी लाभ मिलेगा। दोस्तों, वैसे तो सहजन का इस्तेमाल सब्जी की तरह किया जाता है, लेकिन इसके पत्ते, फूल, डंडी और फल सभी में औषधीय गुण होते हैं। साउथ इंडिया में कई डिश बनाने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों, ये ब्लड शुगर को कंट्रोल करने के लिए बढ़िया जड़ी बूटी है। आप इसके पत्तों को पीसकर इसका चूर्ण बना लें और डॉक्टर की सलाह पर रोजाना सुबह गर्म पानी के साथ लें, इससे आपको काफी फायदा मिलेगा। दोस्तों, त्रिफला एक चूर्ण है जिसमें हरी तकी, आंवला और भिती तकी शामिल होता है। ये कब्ज में राहत और आंत में सुधार के अलावा ये ब्लड शुगर को कंट्रोल करने के लिए भी कारगर है। ये एंटीऑक्सीडेंट का भी बढ़िया स्रोत है, इसलिए ये शरीर के ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करने में मदद कर सकता है। दोस्तों, अगर आपको अपना ब्लड शुगर लेवल मैनेज करने में दिक्कत आ रही है तो आप भी इन उपायों को अपना सकते हैं। ये उपाय आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद।